हेलो फ्रेंड्स विल्कम टू बैक माई न्यू ब्लोग वीडियो फ्रेंड्स आज मैं अभी आया था घूमने लोकनात घाट पे यानि जो गंगाजी घाट होते हैं वहीं आया था और यहां पे आप देख सकते हैं यह गार्डन है आज शाम को मैं अभी घूमने आया था कुछ काम था इधर मेरा तुँमें इधर घूमने आया हूं और आये मैं आप लोगों दिखाता हूँ हरीदायर के कुछ गाट और यहां को पार्क अभी तो मैं यहां पर जहां पे हूं यहां पर आपलोगों देख सकते यह थोड़ा सा छोटा सा पार्ख है जो आप देहरे ह Mutta है Карan दिनने आते हैं और यहां पर पावन धाम है जब कि बहुत फ्रेमा से आप काफी अच्छा न जा रहा है अभी शाम का वक्त है चले आप लोगों को मैं गंगाजी की तरफ ले चलता हूं वहां के दिखाता हूं और यहां यह जो पारखे सिवजी की मूर्ति वह भी आप लोगो को दिखाता हूं तो यह साथ पर मेरा फ्रेंड भी आ रखा है आप लोगों ने मेरे पीछे ले बीडियो में इसको देखा होगा और यहां पर आगे गंगाजी है गंगाजी का घाठ है लोकनाथ घाठ इसे बोलते हैं और यहां पर भी आरती होने वाली है लोग इकत्थे हो रहे हैं और यहां पर मंदिर भी बैक में देख रहे हैं वह एक मंदिर भी है वैसे जो में मंदिर हरिद्वार का हरकिपोड़ी आप लोगों ने सु मेरा फ्रेंड जो कि वहां पे यह देख रहा घूम रहा है फोटो क्लिक करने के लिए बोल ला है तो अभी उसकी फोटो क्लिक करने हैं वैसे हजद्वार काफी अच्छी जगा है यहां बहुत दूर-दूर से लोग आते हैं घूमने आते हैं और यह दोस्तों जो गंगा जी द करके हैं में मतलब हो चोटे-चोटे जगमलत छोटे-चोटे नाहर टाइप कर गंगा टाइप के हर जगह से निकाल लगता है कभी-कभी यहां का पानी भी बंद कर दिया जाता जो लेकिन घा और मंदिर घाट के किनारे मंदिर अगहरा होते हैं जो कि अबी आतीयों रही है अभी थोड़ा सा मेरो काम था अभी इदर मेरो के टेबिल बनाने थी तो इसी कर लिए मैं आया था और फेड़ने बोला कि चलिए घूम लेते हैं तो भी हम लोग इदर थोड़ा सा 10-15 फिंट घूमेंगे बैठेंगे तो फ्रेंट्स हमें हो गए यहां आधे गंटे 6 बच गए हैं आधे गंटे से हम लोग यहां पर बैठे थे घूम रहे थे थोड़े बहुत भूमा और अब जा रहे हैं फिलाल हम अपने रूम साइट चलिए मैं आप लोगों को आगे के भी दिखाता हूं और यहां पर आप लोग यह जो भाट देख रहे होंगे तो यह तोटे हुए हैं वैसे आगे पीछे के तो थोड़ा ठीक है लेकिन यहां पर थोड़ा सा तूटा है बाकि इधर के सीड़ें वगारा तो अच्छी है और काफी अच्छे भी हमार रखे हैं सुखी नदी यह आप देख सकते हैं सुखी नदी है और यहां जो पानी आता है जो पीछे पहाड है वहां से जब बारिस हो गयरा होती है तो यहां पानी आता है और यहां पे पहले सड़क होती थी लेकिन पीछे अभी बारिस हुई थी काफी तेज बारि भी एक थी वो भी बह गई थी अभी पीछे जो बारीस हुई है